किप कंगारू का छोटा सा बच्चा, वह बहुत शरारती था। दिन भर उछलता रहता और माँ से ढेरों सवाल पूछता रहता था। एक दिन उसने माँ से पूछा, माँ, हम हमेशा उछलते क्यों रहते हैं? हम उड़, तैर या पेट के बल सरक क्यों नहीं सकते? माँ मुस्कुराई और बोली, हम कंगारू हैं और हम ऐसे ही उछलने के लिए बने हैं। किप माँ के जवाब से संतुष्ट नहीं हुआ। वह उछलते उछलते पास ही के तालाब पर अपने दोस्तों से मिलने गया। वहाँ उसे उसका दोस्त किमी कोआला भालू मिला। किप उसने उससे पूछा, क्या तुम उछल सकते हो या तैर सकते हो? किमी ने कहा, नहीं, पर मैं पेड़ पर चढ़ सकता हूँ। फिर किप ने कोको मगरमच्छ से पूछा, तुम कैसे तैर लेते हो? कोको ने कहा, मैं तैर सकता हूँ, पर मैं पेड़ पर नहीं चढ़ सकता, मैं कूद नहीं सकता, दौड़ नहीं सकता। तब किप को बात समझ में आई कि हर प्राणी की एक ताकत होती है जो उसे खास बनाती है। जैसे वह उछलता है वैसा कोई नहीं उछल सकता। और फिर किम खुशी से उछलने लगा।